खाना शरीर की एक मूलभूत ज़रूरत है, जो कि हम सभी के मन को तृप्त करने वाली चीज़ बन चुका है। कुछ लोग भूख लगने पर खाते हैं, जबकि कुछ लोग सिर्फ खाने को चखने के लिए उसे खाते हैं, यानी कि उसका टेस्ट लेने के लिए। हालांकि इन सब के बीच अगर आपसे पूछा जाए कि एक हेल्दी डाइट क्या है या एक healthy food क्या है, तो हो सकता है आप थोड़ी देर के लिए सोच में पड़ जाएं। ये एक गंभीर विषय है, इसलिए बेहतर स्वास्थ्य के लिए इस पर विचार करना भी ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Knowledge Sathi पर। दोस्तों, हमारे इस वीडियो की शुरुआत इस सवाल से करते हैं कि एक स्वस्थ आहार या फिर हेल्दी डाइट क्या है। आप में से कई लोगों के मन में ये दुविधा चलती होगी कि आज के समय में एक healthy food जैसी चीज़ ना के बराबर है, और अगर है भी तो शायद टेस्ट में आपको अच्छी ना लगे। इसलिए दोस्तों, हमारे वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में भी बताने वाले हैं जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं, लेकिन शायद आपको टेस्ट में वो अच्छी ना लगें। लेकिन दोस्तों, अगर आप सच में ये जानना चाहते हैं कि एक, एक हेल्दी डाइट क्या होती है, तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। साथ ही दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, जिससे कि आप हमारी आने वाली ऐसी ही और भी वीडियोस को देखते रहें और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं कि एक हेल्दी डाइट क्या होती है। दोस्तों, एक हेल्दी डाइट या healthy food से हमारा मतलब ऐसे फूड से है जिसमें विटामिन, कैल्शियम, प्रोटीन जैसे न्यूट्रिएंट भरपूर मात्रा में हो। एक ऐसा फूड दोस्तों जो आपको सेहतमंद और तंदुरुस्त रखने का काम करे और आपकी बीमारियों को भी दूर रखे। एक हेल्दी फूड को दोस्तों आप पांच कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, जिनमें शामिल हैं दोस्तों हरी सब्जियां और फलियां, फल, मीट सब्जी, पोल्ट्री उत्पाद, अनाज और डेयरी प्रोडक्ट जैसे कि पनीर और दही। दोस्तों, एक हेल्दी डाइट चार्ट दिखने में कैसा होता है, आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। ये डाइट चार्ट दोस्तों एक हेल्दी डाइट चार्ट के लिए है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये सभी पर लागू होता हो, क्योंकि दोस्तों सभी की फिजिकल नीड्स और फूड इंटेक रिक्वायरमेंट अलग-अलग हो सकती हैं। तो सबसे पहले दोस्तों नज़र डालते हैं एक डाइट चार्ट के ऊपर कि एक हेल्दी डाइट चार्ट में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है और ये किस तरह का होता है। तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करें सुबह उठते ही आपको क्या लेना चाहिए एक हेल्दी डाइट के तौर पर या हेल्दी रहने के लिए, तो सुबह उठते ही दोस्तों सबसे पहले आपको लेना चाहिए किसी भी तरीके का जूस या फिर लिक्विड, जैसे कि दोस्तों आप संतरे का जूस ले सकते हैं, नींबू पानी ले सकते हैं, मौसम्बी का जूस ले सकते हैं या कोई और फ्रूट का जूस आप दोस्तों ले सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता हो।
ब्रेकफास्ट की बात करें दोस्तों तो ब्रेकफास्ट में आप ले सकते हैं, अगर आप मीट खाने के शौकीन हैं तो आप मीट से रिलेटेड कुछ ले सकते हैं, जैसे कि ऑमलेट आप ले सकते हैं, अंडा ले सकते हैं बॉयल। अगर आप वेजिटेरियन हैं दोस्तों आप कम तेल वाला पराठा ले सकते हैं, पोहा आप ले सकते हैं, उपमा ले सकते हैं, चाय, ग्रीन कॉफ़ी ये भी दोस्तों आप ले सकते हैं, ग्रीन टी ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप दलिया खाने के शौकीन हैं, दलिया आप ले सकते हैं या स्प्राउट आप ले सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें दोस्तों जो आप ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं हेल्दी डाइट के तौर पे। बात करें दोस्तों ब्रंच की, यानी 11 से 12 के बीच में आपके ब्रेकफास्ट और लंच के बीच में दोस्तों अगर आपको खाने का शौक़ है तो आप क्या ले सकते हैं। तो आप अपनी पसंद का दोस्तों कोई फ्रूट ले सकते हैं जो भी उस समय चल रहा हो, सीजनल फ्रूट जो होते हैं। उसके अलावा सैलेड आप ले सकते हैं या फिर ड्राई फ्रूट आप अपने साथ में रख सकते हैं, जैसे कि काजू, किशमिश, बादाम। दोस्तों ये आप कुछ अपने साथ में रख सकते हैं 10-12 की मात्रा में, तो उनको आप दोस्तों टाइमली ले सकते हैं। तो ब्रंच के तौर पर दोस्तों हल्की फुल्की चीज़ें आप ले सकते हैं। लंच में क्या ले सकते हैं दोस्तों आप? लंच की बात करें, अगर आप दोस्तों नॉन वेजिटेरियन हैं तो दोस्तों आप नॉन वेजिटेरियन ले सकते हैं, जैसे कि मछली ले सकते हैं आप, अंडा ले सकते हैं, चिकन करी ले सकते हैं। तो ये ये सारी चीज़ें दोस्तों आप ले सकते हैं नॉन वेज के तौर पर। वेज के तौर पर बात करें दोस्तों तो आप दाल ले सकते हैं किसी भी तरीके की, चावल ले सकते हैं कम मात्रा में। चावल दोस्तों आपको कम ही लेना है अगर आप एक हेल्दी लाइफ स्टाइल जीना चाहते हैं तो। 2 या 3 रोटी आप ले सकते हैं, सैलेड ले सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आप मिक्स सब्जी ले सकते हैं, अपनी पसंद की कोई भी सब्जी ले सकते हैं। बस आपको ये देखना है उसमें मसाले बहुत ज़्यादा ना हो और उसमें तेल का यूज़ बहुत ज़्यादा ना हो, यानी कि कम मसाला और कम तेल वाली सब्जी दोस्तों आपको लेनी है। शाम को दोस्तों नाश्ते की बात करें तो आप क्या ले सकते हैं। शाम को जो हम नाश्ता करते हैं 4-5 बजे या 6 बजे के टाइम पर, तो यहाँ पर आप हर्बल टी ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा होता है। कॉफ़ी ले सकते हैं, कॉफ़ी को तो कम मात्रा में लीजिए। मूंगफली आप ले सकते हैं अगर अवेलेबल हो, मखाने मुरमुरे ले सकते हैं आप, उबले हुए चने आप ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आप शाम को ले सकते हैं ब्रेकफास्ट के तौर पर, या बिस्किट ले सकते हैं, ग्रेन से बने हुए जो बिस्किट्स आते हैं मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं, तो ग्रेन बिस्किट आप ले सकते हैं, तो वो भी आपके लिए एक अच्छा शाम का नाश्ता हो जाता है। डिनर में क्या ले सकते हैं दोस्तों आप, तो डिनर में आप अगर नॉन वेज खाते हैं तो आप चिकन मछली करी ले सकते हैं, सैलेड ले सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर आप नॉन वेज खाते हैं तो रोटी आप ले सकते हैं, सब्जी दाल ले सकते हैं, हरी सब्जियां आप ले सकते हैं, जो भी आपको सब्जी पसंद हो तो वो सब्जी आप ले सकते हो वहाँ पर। अगेन जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो ये है कि मसाला कम से कम लिया जाए और उसमें तेल का यूज़ ज़्यादा ना हो।
दोस्तों अगर हम बात करें रात के खाने की, तो अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं दोस्तों तो आप यहाँ पर अंडा, चिकन, मछली ले सकते हैं, करी ले सकते हैं, रोटियाँ ले सकते हैं दोस्तों तीन से चार, या जो आपका एक रिक्वायरमेंट रहता है उसके बीच में आप उसको ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं दोस्तों तो आप रोटी ले सकते हैं, दाल ले सकते हैं, सब्जियां ले सकते हैं, सैलेड आप ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आप ले सकते हैं अपने रात के खाने में। वहीं सोने से पहले अगर आप कुछ लेते हैं या आपको आदत है लेने की तो आप गर्म दूध ले सकते हैं एक गिलास। चाहे तो दोस्तों आप दूध में इलायची या हल्दी भी डालकर ले सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर जूस आप पीना चाहें तो जूस ले सकते हैं, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि रात का खाना जितना हल्का हो उतना ही आपके लिए अच्छा होता है। तो रात को दोस्तों आपको अपने खाने को कम से कम रखना चाहिए, हल्के से हल्का रखना चाहिए, जो कि आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो दोस्तों इस तरह से एक अपना diet chart आप बना सकते हैं। ये diet chart ज़रूरी नहीं दोस्तों आप इसको ऐसे ही फॉलो करें, इसमें आप अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं। अपनी जो भी चीज़ें आपको खाने अच्छी लगती हैं उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप इन चीज़ों को ऐड कर सकते हैं, इस diet chart में डिवाइड कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल चाहते हैं तो सबसे पहले देखिए आप सबसे ज़्यादा क्या कंज्यूम कर रहे हैं, यानी कि आप बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ें तो नहीं खा रहे हैं, मसाला तो नहीं खा रहे हैं बहुत ज़्यादा, या बाहर का फूड तो बहुत ज़्यादा नहीं खा रहे हैं आप। बाहर के फूड से दोस्तों हमारा मतलब है ऐसा फूड जो कि जिसका क्वालिटी जो है वो इतना अच्छा नहीं होता है और कहीं ना कहीं उतने अच्छे ऑयल में वो नहीं बना होता है या उस तरीके से नहीं बनाया गया होता है, तो उसका सीधा जो इफ़ेक्ट होता है दोस्तों वो आपकी हेल्थ पर पड़ता है। तो ये सब चीज़ें दोस्तों आपको देखनी होती हैं कि एक हेल्दी लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के लिए आपको क्या खाना है और आप उसको किस तरह से ले रहे हैं। तो ये चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पर मेजर करनी होती हैं। इसके बाद दोस्तों आप जानते हैं कि आपको कितनी मात्रा में क्या फूड लेना चाहिए, यानी कि कितना फूड आपको कितना लेना है और कितनी बार खाना है। बात करें दोस्तों हरी सब्जियों की, तो कई लोग दोस्तों खाने में हरी सब्जियां ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं दोस्तों कि इनमें उन्हें कितना फ़ायदा होता है। सब्जियों में दोस्तों विटामिन, कैल्शियम, मिनरल, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं दोस्तों, जो आपके मोटापे को दूर रखते हैं, हार्ट की प्रॉब्लम को दूर रखते हैं। उसके अलावा कई सारी बीमारियां भी दोस्तों यहाँ पर दूर रहती हैं अगर आप डेली बेसिस पर ग्रीन वेजिटेबल्स या हरी सब्जियों को लेते हैं। एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए दोस्तों डेली डाइट में आपको हरी सब्जियों को ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि सभी सब्जियों में दोस्तों कुछ ना कुछ अपने यूनिक गुण होते हैं, क्वालिटीज़ होते हैं, मिनरल्स होते हैं दोस्तों, जो कि आपकी हेल्थ के लिए ज़रूरी होते हैं। तो हरी सब्जियों को दोस्तों किसी ना किसी फॉर्म में दोस्तों आपको ज़रूर लेना है। बात करें दोस्तों कुछ और चीज़ों की, तो फ्रूट्स आपको लेने हैं। हो सकता है आपका मॉर्निंग जो ब्रेकफास्ट होता है दोस्तों उसमें आप ब्रेड लेते हों या उसके अलावा आप रोल लेते हों, सैंडविच लेते हों, तो इन सब चीज़ों को लेने से क्या होता है दोस्तों, जो नेचुरल चीज़ें हैं दोस्तों उनसे आप दूर हो जाते हैं। और अब देखिए सैंडविच हो गया, ब्रेड रोल हो गया या पकौड़ी हो गई या कुछ भी दोस्तों ऐसा ब्रेकफास्ट जब आप लेते हैं वो एक नेचुरल फॉर्म में नहीं होता है। नेचुरल फॉर्म में होता भी है दोस्तों तो इतना ज़्यादा उस पर एक्सपेरिमेंट हो चुका होता है आपकी प्लेट में आते आते कि उसमें अपनी खुद की क्वालिटीज़ कुछ भी नहीं बचती हैं। इनफैक्ट वो एक नेगेटिव इफ़ेक्ट डालना शुरू कर देता है आपकी बॉडी के ऊपर। एग्जाम्पल की बात करें दोस्तों, अगर आप बात करें ब्रेड की, तो अब वाइट ब्रेड अगर आप लेते हैं तो वो ऑलरेडी अच्छा नहीं होता है हेल्थ के लिए। तो वाइट ब्रेड में अब आपने कुछ और भी चीज़ें ऐड कर दी, मान लीजिए आपने उसको बेसन में you know fry कर लिया या फिर आपने उसमें स्टफ़ कर दिया किसी चीज़ को, तो वो कहीं ना कहीं उस तरह से बेनिफिशियल नहीं होता है आपकी हेल्थ के लिए। तो आपको क्या लेना चाहिए मॉर्निंग में, कम से कम दोस्तों एक फ्रूट आपको कोई सा भी लेना चाहिए जो भी आपको पसंद हो। डायबिटीज़ हो, ब्लड प्रेशर हो, कोलेस्ट्रॉल हो दोस्तों, या आपको वजन घटाना हो तो दोस्तों आपको फ्रूट ज़रूर लेने चाहिए। फ्रूट्स में बहुत सारे वैरायटी आपके पास रहते हैं, संतरा, आम, एप्पल वहाँ पर रहता है दोस्तों, उसके अलावा गुआवा होता है, पाइनएप्पल होता है, ठीक है, बहुत सारे फ्रूट होते हैं दोस्तों। जो भी फ्रूट आपको पसंद हो उसको एटलीस्ट आपको एक फ्रूट को मॉर्निंग में ज़रूर लेना चाहिए। बनाना आप ले सकते हैं, सबसे हेल्दी फ्रूट्स में से एक होता है बनाना, और बहुत ही चीपर रेट पर, बहुत ही कम रेट पर आपको मिल जाता है, तो बनाना आप ले सकते हैं मॉर्निंग में, बहुत अच्छा होता है आपकी हेल्थ के लिए। इसके अलावा दोस्तों आप सूप ले सकते हैं। सूप जो है बहुत ही अच्छा माना जाता है। अगर आप बहुत हैवी डाइट नहीं लेना चाहते हैं दोस्तों तो आप सूप ले सकते हैं। सूप में दोस्तों ख़ास तौर पर आपको वज़न घटाने में बहुत हेल्प मिलती है। इसके अलावा अगर आप एक्सरसाइज भी ऐड कर लें, थोड़ा बहुत योग ऐड कर लें अपनी लाइफ स्टाइल में और सूप को आप लेते रहें तो बहुत कम समय में दोस्तों आपका वेट लॉस हो जाता है बिना किसी ज़्यादा मेहनत के। सब्जियों का जूस दोस्तों, सब्जियों के जूस अब बहुत ज़्यादा बिकने लगा है मार्केट में, क्योंकि बहुत सारी कंपनियों ने देखा है कि जो सब्जियों का जूस होता है वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है और डिमांड इसकी बहुत तेज़ी से बढ़ी है। ऐसा नहीं है दोस्तों ये अभी आया है, बहुत पहले से था, लेकिन लोगों ने उसको लेना बीच में बंद कर दिया था, क्योंकि दोस्तों हम कहीं ना कहीं कार्बोनेटेड जो ड्रिंक्स होते हैं उनकी तरफ चले गए थे पिछले आप बोल सकते हैं डेकेड में, या आप पूरी सेंचुरी को भी इसमें काउंट कर सकते हैं। अगर आप पेप्सी कोका कोला की बात करें तो बहुत लंबे समय से दोस्तों ये मार्केट में अवेलेबल हैं। तो सब्जियों के जूस में दोस्तों पोटेशियम मिल जाता है, विटामिन, कैल्शियम, तो ऐसे सारे न्यूट्रिएंट दोस्तों आपको मिल जाते हैं जूसेस में। अब कौन-कौन सी सब्जियों के जूस ले सकते हैं, तो आप लौकी का जूस ले सकते हैं, चुकंदर का जूस ले सकते हैं, उसके अलावा दोस्तों आप ले सकते हैं करेले का जूस ले सकते हैं, ठीक है, और भी कई सारी सब्जियों के जूस होते हैं दोस्तों जो कि आप ले सकते हैं। तो जूसेस लेने से बहुत फ़ायदा होता है दोस्तों, क्योंकि वो क्या करते हैं आपकी बॉडी में जो ब्लॉकेज होती है किसी भी तरीके की, उस ब्लॉकेज को खोलने का काम करते हैं और आपके जो ऑर्गन होते हैं उनको रिजुविनेट करते हैं, उनको फिर से एक्टिव करते हैं आपके फंक्शनिंग को करने के लिए। तो जूसेस को आप ज़रूर लीजिए अपनी लाइफ में।
उसके अलावा दोस्तों फलियां जो आती हैं और दालें आती हैं उनको आपको लेना है। ये क्या करती हैं दोस्तों, ये जो हैं आपके हाई ब्लड प्रेशर को कम करती हैं, डायबिटीज़ जो होती है उसको भी रोकने का काम करती हैं। तो इन्हें भी दोस्तों आप अपनी डाइट में ऐड करिए। बाकी अनाज आपको लेना ही है। अनाज में दोस्तों आप चावल, गेहूं, दलिया ले सकते हैं, मकई, ब्राउन राइस, तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आप अपनी डाइट में ले सकते हैं। रोटी चावल ऑलरेडी हम खाते ही हैं, बस हमें ये देखना है कि हम कितनी मात्रा में क्या खा रहे हैं, क्योंकि चावल जो होता है दोस्तों कहीं ना कहीं उसमें देखिए फ़ैट होता है। तो चावल जब आप लेते हैं तो आपका वेट गेन बहुत तेज़ी से होता है। तो चावल को कम मात्रा में लीजिए, अगर पसंद है तो ब्राउन राइस आप ले सकते हैं, क्योंकि उसमें इतना ज़्यादा फैट नहीं होता है। होता भी है दोस्तों तो उस तरह से वो आपको इतना अनहेल्दी फैट काउंट नहीं होता है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको ऐड करनी चाहिए। मिल्क प्रोडक्ट लीजिए, डेयरी प्रोडक्ट लीजिए। डेयरी प्रोडक्ट में भी दोस्तों कई सारे न्यूट्रिएंट होते हैं, calcium, vitamin, vitamin B twelve, potassium, magnesium, zinc. तो ये सारी चीज़ें दोस्तों होती हैं, हड्डियों को आपकी मजबूत बनाती हैं, आपके हार्ट को अच्छा रखती हैं, टाइप टू डायबिटीज़ को दूर करती हैं, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखती हैं। तो कई सारी प्रॉब्लम जो है दोस्तों वो आपकी डेयरी प्रोडक्ट से ही दूर हो जाती हैं अगर आप डेयरी प्रोडक्ट को लेते हैं अपनी डाइट में। तो डेयरी प्रोडक्ट को लेना भी दोस्तों आपको शुरू कर देना है। नॉन वेज जो खाते हैं दोस्तों वो अंडा ले सकते हैं मॉर्निंग में। मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के तौर पर आप बॉयल्ड एग ले सकते हैं या फिर एग करी अगर आपको पसंद है तो वो ले सकते हैं, क्योंकि एग में दोस्तों भी कई सारे मिनरल होते हैं, जैसे प्रोटीन, विटामिन, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों एनर्जी देती हैं आपको और पूरे दिन आप एक्टिव महसूस करते हैं और काम को अच्छे से कर पाते हैं। विटामिन डी भी दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है, जो कि आपके माइंड को डेवलप करता है और माइंड से रिलेटेड, ब्रेन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है दोस्तों उनको काफ़ी हद तक ये कम करता है और अल्जाइमर जैसी बीमारियां आपको जो है वो नहीं होती हैं, आप उनसे बचे रहते हैं। मीट ले सकते हैं आप, फ़िश ले सकते हैं। फ़िश अगर आप खाते हैं, आपको शौक़ है, उसको आप लीजिए। बट वही दोस्तों अगेन मसाला जो है उसको कम से कम रखिए, जितने कम मसाले में बनाएंगे उतना अच्छा रहेगा, या फिर उसको आप बहुत रेगुलरली रिपीट मत करिए, क्योंकि देखिए अब चिकन को अगर आप बना रहे हैं चिकन करी या फ़िश करी तो वहाँ पर मसाले का यूज़ होना ही होना है। तो वहाँ पर आप क्या करिए, उसको कम कर दीजिए, कट डाउन कर दीजिए, वीक में एक बार कर दीजिए या वीक में दो बार कर दीजिए। बहुत ज़्यादा उसको रिपीट मत करिए, क्योंकि कहीं ना कहीं फिर उसका असर आपको आपके शरीर पर भी देखने को मिलेगा। तो इनको आप लीजिए, क्योंकि ये चीज़ें भी ज़रूरी होती हैं हमारी बॉडी के लिए, बट उसको किस तरह से आप बना रहे हैं, किस तरह से आप ले रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो दोस्तों अभी तक आपने जाना कि आप किस तरह से फूड का इंटेक करके अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं, लेकिन हेल्दी रहने का मतलब दोस्तों सिर्फ अच्छे फूड को लेना नहीं होता है, बल्कि आपको कुछ ऐसे फूड आइटम से दूर भी रहना होता है जो कि हमारी हेल्थ को डायरेक्टली ख़राब करते हैं या इम्पैक्ट डालते हैं हमारी हेल्थ के ऊपर।
तो ऐसे में दोस्तों आपको बहुत सी ऐसी चीज़ों से दूर रहना पड़ेगा जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद हैं और आप शायद छोड़ भी ना पाएँ उनको। तो क्योंकि जब तक आप ऐसी चीज़ों को नहीं छोड़ोगे, आप कितने भी अच्छी चीज़ें खा लो। एग्ज़ाम्पल के लिए एक तरफ तो आप जो गंदगी है उसको साफ़ करने में लगे हैं, दूसरी तरफ आप गंदगी को डाल भी रहे हैं इक्वली या फिर उससे ज़्यादा ही आप डाल रहे हैं गंदगी को अंदर। तो आप सफाई तो कर रहे हैं लेकिन उसका बेनिफिट आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि वो लगातार आप अंदर भी ले जा रहे हैं। तो क्या नहीं लेना है आपको डाइट में या किन चीज़ों से दूरी बनानी है? तो तला भुना खाना आपको नहीं लेना, बहुत ज़्यादा जो तला हुआ खाना हो, भुना हुआ हो, क्योंकि वहाँ पर फिर दोस्तों आपको नुकसान होता है शरीर को बहुत ख़राब तरीके से। उसके अलावा बहुत ज़्यादा जो मीठी चीज़ें हैं, जो जिनमें शुगर बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको आपको नहीं लेना है। मिठाई, आइसक्रीम, चॉकलेट, ठीक है, चॉकलेट लीजिए, एक लीजिए, ज़्यादा मत लीजिए, दो लीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा रिपीट अगर आप करते हैं तो उससे आपको बचना है। चाय बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है आपको, कॉफ़ी लीजिए, कम चाय कम चीनी वाली कॉफ़ी लीजिए। तो ये सब चीज़ों को आपको कम करना है, कट डाउन करना है अपनी डाइट से। जंक फूड, अब देखिए जंक फूड आज के समय में एक मैं कहूँगा नॉर्मल फूड से ज़्यादा जंक फूड लिए जाते हैं, तो उससे दूर होना बहुत ज़रूरी है, उससे दूरी बनानी बहुत ज़रूरी है। अब पैटीज़ हो गया, उसके अलावा दोस्तों पिज़्ज़ा हो गया हमारा, या चाइनीज़ फूड हो गया, तो ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा कॉमन है, इतना ज़्यादा हम खाते हैं डेली बेसिस पर कि ये बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं हमारे शरीर को अंदर से। तो इन सब से कहीं ना कहीं आपको दूरी बनाना होगा। अब हमारे कहने का मीन्स ये नहीं कि आप उनको पूरी तरह से बंद कर दीजिए, क्योंकि दैट इज़ नॉट पॉसिबल अगर हम आज के समय की बात करें, लेकिन वो आप उसको जितना कम कर सकते हैं, जितना मिनिमम कर सकते हैं, उतना आपको करना चाहिए। अगर आप सच में एक हेल्दी बॉडी चाहते हैं या अपनी लाइफ को एक हेल्दी पाथ के ऊपर ले जाना चाहते हैं, तो आपको हेल्दी चीज़ों की तरफ बढ़ना होगा और अनहेल्दी को आपको छोड़ना होगा। तो जंक फूड भी है दोस्तों आपको अनहेल्दी में देखने को मिल जाते हैं। बाकी कैफ़ीन की बात, बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं दोस्तों, शुगर नहीं लेना है, चीनी आपको नहीं लेना है, चाय कॉफ़ी थोड़ा कम करना है आपको, चीज़ बटर कम से कम लीजिए, ठीक है, सॉफ्ट ड्रिंक मत लीजिए। सॉफ्ट ड्रिंक जो है दोस्तों किसी भी रेस्टोरेंट में आप चले जाइए, बाहर चले जाइए, सॉफ्ट ड्रिंक आपको देखने को मिल जाता है, तो वो कम करिए, उसको कम लीजिए, ठीक है। पैकेज्ड फूड को ज़्यादा मत खाइए, पैकेज्ड फूड जो प्रोसेस्ड फूड होता है उससे आपको बचना है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं फिर आपको कई तरीके की परेशानियाँ क्रिएट करता है आपके शरीर में। अल्कोहल, अब देखिए ये भी चीज़ कहीं ना कहीं बॉडी को इफ़ेक्ट करती है और आज के समय में शायद कोई ही ऐसा व्यक्ति होता है जो अल्कोहल नहीं लेता है किसी भी फॉर्म में, ऑलमोस्ट सभी लोग लेते हैं किसी न किसी तरीके से, बट अल्कोहल को आपको बहुत ज़्यादा कंज्यूम नहीं करना है, क्योंकि अल्कोहल जब आप बहुत ज़्यादा कंज्यूम करने लगेंगे तो आपका बॉडी जो है वो अंदर से फंक्शनिंग करना धीरे-धीरे स्लो कर देता है और एक टाइम ऐसा आता है कि आपके बॉडी ऑर्गन्स फेल हो जाते हैं और हमें कई बार देखने को मिलता है कि इंसान जो है वो समय से पहले ही चला जाता है दुनिया से। तो अल्कोहल का कंजम्पशन आप जितना ज़्यादा कम करेंगे उतना ही अच्छा रहेगा आपके लिए। कुछ और टिप्स की बात करें दोस्तों तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए, शुगर आपको कम लेना है और हफ्ते में हो सके एक बार तो फास्ट ज़रूर रखिए। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की कि कैसे दोस्तों आप अपने आप को एक हेल्दी लाइफ स्टाइल की तरफ ले जा सकते हैं, कैसे आप खुद को हेल्दी रख सकते हैं बिना किसी जिम के, बिना किसी एक्सरसाइज के, सिर्फ डाइट प्लान में चेंजेस करके। तो आशा करते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपको और अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को भी दोस्तों सब्सक्राइब करें और जुड़ें हमारे चैनल Knowledge Sathi के साथ ऐसे ही और भी वीडियोस को पाने के लिए। वीडियो में आप सभी अंत तक हमारे साथ बने रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।